वेस्ट लेक्टाफ फो आर्किटेक्चर इन 2021 तो भई अगर आपका बचेट नभी अजार से लेके दो लाक है आज हम इस बचेट की बात करेंगे एंड मैं आपको बताना जाता हूं अगर आपका बचेट नभी अजार से कम है यार मैंने पहले ही उसकी वीडियो की है मेरे चै स्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाओड करना जाते तो कर सकते हैं अभी स्टार्ट करते हैं अगर आपका बचेट नभी अजार से लेके एक लाक दस अजार हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैं आपको कहना जाता हूं परी मैंने रखें तीन चाओड के बजड़ में मिल जाएं प्लस यह स्टाली से डिजान में मिलता है उसके साथ साथ भी इसके स्पैसिफिकेशन बहुत आपको 16GB RAM मिल जागे 4GB ग्राफिक कार मिल जागा 144 रिफ्रेस्ट के साथ इसके डिस्प्ले को अलटी मिल जाए तो बई 90 सार के बजड़ में 16 GB RAM मिल जाना 4GB जाना एं इतने अचे डिस्पले डिजाइन मिल जाना सच में मैं अगरे मैह आपने आ जैसे सौफट यॉडे सॉफ्ट पर काम करना है आपको चुछी एप सेंटे की बात करते हूं आपके display quality अच्छी होने वाली है, processor की बात करूं, आपको i5 भी मिल जागा, आपको i7 भी मिल जागा, storage की बातों को 8GB भी मिल जागा, आपको 16GB मिल जागा, and storage का variant भी आपको different मिल जाएंगे, graphic card की बातों को 4GB, graphic card मिल जागा, operating system की बात करूं, आपको Windows 10 देखने को मिल जाएंगे, battery life की बात करूं, तो सच जब बताऊंगे, तो आपको 7 hours का battery life प्रवाइड कर देता है, अगर आपने जादा भी use करना तब भी ठीक है, price की बात करूं, 85 वार्म से लेके, आपको ये 90 बात हो जुँके budget में, Asus Rock Citrix G15 देखने को मिल जाएगा, तो यहार, main specification में आपको बता दिया, Asus Rock Citrix के अभी आगे बात करते है, number 2 की number 2 पर यहार, मैंने रखा है, Asus Rock Zabras G14 को, अगर इस laptop की बात करूं, 2020 में सबसे ज़्यादा पसंद किये जाना है वाला, प्लस यह सबसे ज़्यादा विकने वाला laptop है, विकर्ज आपको एक stylish premium color के साथ देखने को मिल जाएगा, आपको back side में lighting देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको customize कर सकते हो, and आपको 8 GB RAM भी मिल जाएगा, 16 GB RAM भी मिल जाएगा, 4 GB Graphic Card भी मिल जाएगा, तो यही चीज़ आपको देख लेना, प्लस अगर आपने gaming करने हैं, lab stream करने हैं, जैसे भी यूज़ करना है, कोई भी हावी software यूज़ करना है, आप इजली नॉमली कर जोगते हैं, इसके specification ही बहुत अगरे ही मिल जाते हैं, आपको anti-dust cooling मिल जाते हैं, और भी specification ही बहुत है, आपको 120 डिफ्रिश्ट के साथ इसके display मिल जाती है, मैं main specification की बात कर ले तो आपको थोड़ा सा deeply पता चल जाएगा, तो यह display की बातों को 14-inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS anti-glare display, परसेसर की बातों को AMD Ryzen 5 देखने को मिलता है, 4600HS के साथ, जाती है, बैंटरी लाफ की बातों को 10 hours का बैंटरी लाफ मल जादा प्राइस की बात करूँ, आपको 90,000 से स्टार्ड हो जाता है इसका प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब जितना पेख होरूं कि उसके according आपको specification देखने को मिल जाएंगे, तो यार, main specification मैंने आपको सूस रॉक जाबस जी 14 के भी बता दिए, यह laptop भी सच में बहुत ज्यादा से, अगर आप architecture, अगर आप graphic design करते हो, अगर आप animation करते हो, तो सबसे ज्यादा matter करते हैं आपके display ही है, इसमें आपको 4K display देखने को मिल जाती है, एंड इसके specification भी बहुत बहुत मिल जाता है, आपको 15.6 इंच 4K Ultra HD display मिल जाती है, आप processor की बातों को i5 10, 8th generation के साथ मिल जाता है, ठीक है, आपको 10th generation भी मिल जाता है, आपको i7 भी मिल जाता है, ठीक है, आप storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, expandable आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, ग्राफिक कार की बातों को AMD Rx Vega 4G भी मिल जाता, operating system की बातों मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 7 hours का बैंटरी लाप प्रवाइड का जाता, तो यार अभी मैंने आपको 3 laptop बता दिया, जो की 90,000 से लेके 1,10,000 के budget में आपको normally easily मिल जाएंगे, plus सभी की लिंक मैंने प्रवाइड की है, आपको description box में देखने को मिल जाएंगे, उसको चावड भी कर लेना, अभी आगे बात करते हैं, अगर आपका budget एक लाख 10,000 से लेके, एक लाख 30,000 हो जाते हैं, इस price range की बात कर लेते हैं, तो इस price range में भई मैंने फिर से रखे है, करते हो, 3D animation करते हो, graphic designing करते हो, coding करते हो, programming करते हो, प्लस अगर आपने video editing करनी है, photo editing करनी है, आप सभी के लिए ये laptop बनाया, भी बात करते है, display की तो आपको 14 inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि iPad level display है, second display की बात करूं, आपको 12.6 inch full HD plus display मिल जाते है, NVIDIA G4 MX250 मिल जाएगा, operating system की बात करूं, window 10 मिल जाते है, battery की बात करूं, आपको 10 hours का battery ला मिल जाता है, price की बात करूं, आपको 125,000 के budget में, Asus Zenbook Duo देखने को मिल जाती है, तो यहार, main specification मैंने आपका Asus laptop के बता दिया, भी बात करते है, नमबर 2 की, नमबर 2 पर यार मैंने रखिया, HP Spector X360, तो यार सबसे पहले मैं आपको कहना जाता हूँ, बहुत international creators के पास आपको यह laptop देखने को मिलेगा, एंड भी इसके specification भी आपको पूरे loaded मिल जाता है, अगर आपने long time-perd काम करना, आप easily normally कर सको होगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है, उसके साथ हमें बात करते हैं, भी आपको एक stylish premium color के साथ देखने को मिलेगा, दो colors में आता है, जो भी आप लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, बात करते हैं, इसके main specification की, तो यह display की बातों को 15.6-inch 4K display मिल जाती है, जो की touch screen है, जो की HP pen के साथ आती है, ठीक है, आप processor की बात करूँ, आपको i7 10th animation के साथ मिलता है, storage की बातों को 16GB RAM मिल जाती है, पर आपको 512GB SSD देखने में बिल जाती है, graphic card की बात करूँ, आपको GTX 1660 Ti मिल जाएगा, वो भी 4GB के साथ, आपको फ्रेंट इसने की बातों को इंटो 10 मिल जाती है, बैटरी की बात करूँ, आपको 30 hours का बैटरी ला मिल जाता है, प्राइस की बातों को 120,000 से start हो जाती है, एंड इसका प्राइस बाइस बाइस दो लाग के बज़र्ट अब जाता है, तो यार मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया, HP Spector X360 के भी अभी आगे बात करते है, नब वान की नब वान पर यार मैंने रखिया Microsoft Surface 3 को, अगर इस लैप्टॉप की बात करूँ भाई अगर आपको एक slim and stylish design चाहिए, चाहिए, color wise बाँ आपको premium touch होना चाहिए, उसके साथ अगर आपको two in one laptop चाहिए, अगर आप architecture हो, आपको ये laptop चाहिए, आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है, इसमें आपको 8 GB RAMP मिल जाएगा, 16 GB RAMP मिल जाएगा, 32 GB RAMP मिल जाएगा, मतलब जितना पे करोगे उसके according, आपको specification बिलते जाएगे, इसका budget जो है आपको 90,000 से start हो जाता है, इसका budget या 2,000,000 के budget तक भी जाता है, तो आप देख रहे हैं जो भी specification आपको चाहिए, आप उसके और जा सकतो, आपको बहुत सूट करने वाला अगर आप कहीं लेकर जाओगे तो वह बिचीज आपकी मतलब personality को आगे लेकर जाएगी, अभी बात करते हैं इसके main specification की तो display की बात करूँ, आपको 13.5 inch full HD plus display मिल जाएगी, जो की touch display आप processor की बातों को i5 10th dimension के साथ मेलता, storage की बात को 8GB RAM मिल जाएगी, plus 128GB SSD देखने को मिल जाएगी, मैंने आपको पहले repeat कर दिया था, i5 भी मिल जाएगा, i7 भी मिल जाएगा, 8GB मिल जाएगा, 16GB RAM भी मिल जाएगी, storage भी आपको increase मिल जाएगी, graphic card आपको 4GB मिल जाएगा, प्रास भी देखने को मिल जाएगा, operating system की बात भी मिल जाएगा, battery की बात करूँ, आपको 11 hours का battery मिल जाएगा, price की बात करूँ 90,000 से start हो जाएगा, 2,000,000 के बहरता का आपको देखने को मिल जाती है, तो यार, main specification में आपको Microsoft Surface 3K भी बता दिया, बज़ड भी इतना होता ना, तो मैं Microsoft Surface 3K और जाता बिकर सच में इसका design, इसकी look and इसके specification सच में वहुत अपर देखने को मिल जाती है, आपका काम ऐसा है यार, अगर आप architecture हो ना, तो आपके हाथ में पकड़ी होंगी, hold की होंगी, सच में वहुत suit करने वाली है, प्लस specification के according भी आपको पूरी loaded मिली जाती है, अब यह आगे बात करते हैं, अगर आपका budget डेड़ लाग से लेके 2 लाग हो जाता है, इस price range की बात कर लेते हैं, तो अभी बात करते हैं, अगर आपको budget डेड़ लाग से लेके 2 लाग हो जाता है, तो इस price range में मैं तो आपको सीधा कहना वाला हूँ, कि आपको Apple MacBook Pro के और जाना चाहिए, या Apple MacBook 13 के और जाना चाहिए, प्लस मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, कि आपको 16 GB RAM के और जाना, तो I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, अगर आपको यार मेरी वीडियो अच्छी लगी यार वीडियो को लाइक करते ना, कमेंट करते ना, शियर करते ना, दोस्तों के भी दोस्तों को भी दना, उनको भी कहते ना कि चानल को करते सब्सक्राइब वीडियो को करते लाइक एंट इंस्टार्ट राम पे कलो फॉलू यार लिंक आपको डिस्केट इन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाओड कलना भी में आते हैं नग्स्टी वीडियो मेन वीडियो करते हैं थैंक यू